हेलो दोस्तों, मैं विनीता और मेरे किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं पनीर मसाला। बहुत ही लाजवाब लगता है खाने में ये और झटपट बन के तैयार हो जाता है। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, इस पनीर मसाला के सामने आपको होटल, ढाबे, रेस्टोरेंट सभी का पनीर फीका लगेगा, क्योंकि इतना ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है ना तो आप ज़रूर ट्राई करना। तो दोस्तों, रेसिपी शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी जाके चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर लें। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। पनीर बटर मसाला बनाने के लिए देखिए मैंने ये प्याज, टमाटर, काजू, अदरक और लहसुन ये सारी चीज़ें ली हैं। अब हम क्या करेंगे, मसाला बनाएँगे। तो मसाला बनाने के लिए सबसे पहले हम इन्हें सभी चीज़ों को भूनेंगे। तो मैंने दो चम्मच सरसों का तेल ले लिया है। आप इसकी जगह बटर ले सकते हैं, घी भी ले सकते हैं या फिर कोई और ऑयल जो आप कुकिंग ऑयल यूज करते हैं वो भी ले सकते हैं। प्याज को मैंने बिल्कुल मोटा मोटा ही काटा है, बारीक नहीं काटा क्योंकि हम ये मसाले को बाद में पीसेंगे। तो आप रफली चॉप कर लें सभी चीज़ों को। साथ ही इसमें डाल दिए एक हरी और एक लाल मिर्च। प्याज जब हल्का सा कलर चेंज कर लेगी तो इसके अंदर हम डाल देंगे टमाटर, काजू, अदरक, लहसुन और प्याज। ये सारी चीज़ें हमने एक साथ डाली हैं। काजू की जगह आप दूध की मलाई या फिर बाज़ार वाली क्रीम भी ले सकते हैं। सात आठ काजू लिए थे मैंने और काजू डालने से बहुत बढ़िया हमारी ग्रेवी बन जाती है, बहुत अच्छी उसमें थिकनेस आ जाती है और रिचनेस भी आ जाती है। तो प्याज दो मिनट भूनने के बाद अब इसमें ये टमाटर डाल दिए हैं। टमाटर भी आप देख सकते हैं हमने बड़े बड़े ही काट के लिए हैं। अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक। नमक डालने से बहुत जल्दी टमाटर हमारे पक जाएँगे। ढक के दो मिनट के लिए इसको पकाएँगे और इस तरह से आप एक बार प्रेस करके देख लें। ईजिली देखिए टमाटर हमारे मैश हो रहे हैं, मतलब मसाला जो है हमारा रेडी हो चुका है, फ्राई हो चुका है। और इस सारे मसाले को बनने में सात से आठ मिनट का समय लगा है। अब इसे हम थोड़ी देर के लिए ठंडा करेंगे, गैस को बंद कर देंगे और उससे कुछ देर के लिए ठंडा होने देंगे। जब टमाटर अच्छे से कुक हो जाएगा उसके बाद ही आपको गैस की फ्लेम को बंद करना है। और जब हमने नमक डाल दिया था ना, उससे बहुत जल्दी टमाटर कुक हो जाते हैं। तो एक दो बार बीच में चला दें क्योंकि कढ़ाई यहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्म है, नीचे से मसाले जलने नहीं चाहिए। और कोई मसाला नहीं डाला हमने नमक को छोड़ के इसमें। तो ये देखिए मसाला हमारा कितना बढ़िया रेडी हुआ है।
10-15 मिनट के लिए मैंने मसाले को कढ़ाई में ही छोड़ दिया था और ये बहुत अच्छे से ठंडा हो गया है। अगर आपको जल्दी है तो आप किसी प्लेट थाली में निकाल के पंखे के नीचे नीचे भी इसको रख सकते हैं। तो पीसते वक्त एक टिप्स आप सबके लिए, ये जो मिक्सी के जार होते हैं और इनके ढक्कन होते हैं, ये वाइट ही कलर के होते हैं मोस्टली। तो क्या होता है, जब हम इसमें मसाला कोई भी इस तरह का भूनते हैं, वो पीसते हैं तो क्या होता है, इस पर हल्दी हल्दी या फिर कलर कलर सा लग जाता है। तो इससे बचने के लिए आप क्या करें, इस तरह से कोई फॉइल पेपर या पॉलीथीन लेके ढक्कन के ऊपर लगा लें और इस तरह से आपका जो ढक्कन है बिल्कुल क्लीन रहेगा, उस पर बिल्कुल ज़रा सा भी मसाला नहीं लगेगा। तो देखिए मसाले को मैंने बढ़िया से पीस लिया है, प्याज टमाटर का जो मसाला था। इसी में आप इस टाइम पे चाहें तो एक चम्मच मलाई भी डाल के पीस सकते हैं, क्योंकि पनीर बटर मसाला थोड़ा सा क्रीमी होता है, थोड़ा सा ज़्यादा रिच होता है, तो उसमें आप मलाई दही डाल सकते हैं। और ये देखिए बिल्कुल क्लीन हमारा जार का ढक्कन निकल गया है। आप चाहें तो इस टिप्स को फॉलो कर सकते हैं। अगर आपके भी ढक्कन मेरे मिक्सी के जार की तरह वाइट है तो। तो देखिए कितना बढ़िया मसाला बन गया। अब आप चाहें तो इस मसाले को छान सकते हैं, जिससे कि क्या होगा, जो टमाटर का छिलका है ना वो सारा ऊपर आ जाएगा। तो छनने के बाद देखिए इतनी ज़्यादा हमारा ये इतना सारा मसाला जो है वो निकल गया है। और इसी कढ़ाई में अब हम साफ़ करके दोबारा से तेल डाल देंगे। ये एक चम्मच मैंने दोबारा से तेल डाला है। यहाँ पे मैंने 250 ग्राम पनीर को मसाले डाल के पहले से ही रख दिया था। मसाले में मैंने लाल मिर्च, थोड़ा सा पनीर का मसाला, नमक, ये सारी चीज़ें डाल के चाट मसाला वगैरह और थोड़ी देर छोड़ दिया था पाँच दस मिनट के लिए, ताकि जो पनीर है हमारा ये थोड़ा सा मसालेदार हो जाए, फीका फीका ना लगे। ये लिए हमने तीन हरी इलायची और दो लौंग, इनको हम पाउडर करेंगे। तेल जब गर्म हो जाएगा तो जो हमने पनीर मसाला बना के रखा हुआ था वो डाल देंगे। पनीर पे जो हमने मसाला लगा के रखा हुआ था ना, ये पनीर अब डाल के दो मिनट के लिए इसको सेलो फ्राई कर लेंगे। इस तरह से फ्राई करने से बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। आप बिना फ्राई करे भी बना सकते हैं। तो जैसे आपको पसंद है, आप अपने घर में बनाते हैं, उसी तरह से कई लोग पनीर को फ्राई करके खाना पसंद नहीं करते, तो आप बिना फ्राई करे भी इस सब्ज़ी को बना सकते हैं। तो दो मिनट देखिए मैंने पनीर को फ्राई कर लिया है। अब इसको एक प्लेट में निकाल देंगे। आप चाहें तो इसको तुरंत गर्म पानी में रख सकते हैं, अगर आपका पनीर आपको लग रहा है कि टाइट हो गया है।
गैस की फ्लेम को मैंने बिल्कुल लो पे रखा हुआ है और जो तेल बच गया है इसी के अंदर अब हम अपने मसाले भूनेंगे। मसाले मतलब जो खड़े मसाले, सूखे मसाले होते हैं। तो सबसे पहले डाल दिए आधी चम्मच जीरा। जीरा जैसे ही चटक जाएगा इसके अंदर डालेंगे ये कुटी हुई लौंग और इलायची का पाउडर। दरदरा सा कूट के लिया है, बहुत अच्छा इससे फ्लेवर आता है। आप इसमें तेज़ पत्ता और दालचीनी का टुकड़ा भी डाल सकते हैं। और इन मसालों को एक मिनट भुनने के बाद अब जो हमने मसाला अपना भून के, पीस के और छान के रखा था, प्याज, टमाटर और काजू वाला, ये डाल देंगे। बढ़िया से हम बर्तन को क्लीन करके सारा मसाला इसके अंदर डाल लेंगे और एक बार इसे फटाफट से मिक्स कर देंगे। तो मसाला हमारा ऑलमोस्ट रेडी है। अब इसको बहुत ज़्यादा आपको पकाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने पहले से ही इनको फ्राई कर लिया था, तो अब इसको ज़्यादा आपको फ्राई नहीं करना, बस थोड़े से पाउडर मसाले इसमें डालेंगे। पाउडर मसाले में मैंने ले ली है एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च, एक चम्मच कसूरी मेथी, आधी चम्मच पनीर मसाला, उसकी जगह आप गरम मसाला भी डाल सकते हैं। स्वाद के अनुसार इसमें डालेंगे नमक, चुटकी भर डालेंगे इसमें हल्दी। हल्दी बहुत ज़्यादा नहीं मिलाएँगे। और सभी मसालों को एक बार अच्छे से मिक्स करके दो मिनट के लिए पकने देंगे ताकि मसालों का फ्लेवर बढ़िया से आ जाए ग्रेवी के अंदर। पनीर तो हमारा पहले से ही मसाले वाला है क्योंकि हमने सारे मसाले पनीर के अंदर मिक्स करने के बाद ही उसको फ्राई किया था। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है मसाला देखने में भी। और अब इसमें डाल देंगे ये अपना फ्राई किया हुआ पनीर और थोड़ा सा पानी डाल के ढक के दो मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे। सभी चीज़ें एक दूसरे के साथ अच्छे से घुल मिल जाएँगी, अच्छे से सभी चीज़ों का फ्लेवर एक दूसरे के अंदर आ जाएगा, तब तक इसको पकाएँगे। दो मिनट में रेडी हो जाएगी सब्ज़ी बनके। और इतनी ज़्यादा टेस्टी ये सब्ज़ी बनती है फ्रेंड्स, बहुत ही अमेजिंग बनती है। सब्ज़ी की थिकनेस आप अपने हिसाब से थोड़ी गाढ़ी या पतली रख सकते हैं। मैं इसे खाने वाली हूँ तंदूरी रोटी के साथ, तो मैंने बहुत ज़्यादा इस सब्ज़ी को पतला नहीं किया है। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज की रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। देखिए कितनी बढ़िया बनी हुई है सब्ज़ी। तो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक करके जाएं। चैनल पर पहली बार आएँ तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलेंगे हम एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक आप सभी को गुड बाय।